हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel, another day another vlog of my life. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। तो जनाब भाई सुबह ही सुबह मैं उठी और अभी आपको बताती हूँ कि मैं किधर जाना चाह रही थी, लेकिन बाहर का वेदर इतना आ, अच्छा तो लगता है जब क्लाउडी होता है, लेकिन डर भी आता है। और साथ जब थंडर होता है ना, जब वो बहुत लाउड होता है तो बच्चे भी डरते हैं, मुझे तो खुद अच्छा नहीं लगता। तो देखते हैं क्या करते हैं क्या नहीं करते, लेकिन पहले चलते हैं आपको दिखाते हैं बाहर का वेदर, उसके बाद वापस आके बताती हूँ कि हम लोग जी जनाब। तो आज मैं सुबह सुबह उठी और मैंने सोचा कि हम लोग बाहर जाते हैं और नाश्ता करके आते हैं, लेकिन मैं आपको दिखाऊँ बाहर मौसम कैसा हो रहा है। मैं उठी, मैंने फेस वॉश किया, मैंने कहा थोड़े से तैयार होती हूँ, अभी मैंने चेंज नहीं किया था और इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है बाहर। मैं आपको दिखाती हूँ, अगर आप विंडोज़ में से देखें, नहीं विंडोज़ में से ऐसे नहीं पता चलता, ऐसे अगर आप देख रहे हैं ना पीछे तो इतना पता नहीं चल रहा, लेकिन अभी मैं आपको लेके जाऊंगी बाहर और जाके दिखाती हूँ कि कैसा वेदर हो रहा है। इतना थंडर है बाहर, बहुत ज़्यादा। I don't know हम जा सकते हैं कि नहीं, आ, क्योंकि मेरी नीयत तो थी कि बाहर नाश्ता करते हैं, बड़े दिन हो गए थे बाहर का नाश्ता नहीं किया था। तो चलिए मैं आपको लेके चलती हूँ, आपको मैं दिखाती हूँ। पहले हम चलते हैं हमारे फ्रंट यार्ड में। चलें मैं ओपन करती हूँ डोर। अंधेरा देखें आप बाहर और बारिश, ये ज़रा चेक करें आप, बारिश आवाज़ सुने आप <laughs> और आपको आवाज़ों से पता चल रहा होगा। और ये देखें छतों का पानी जो नीचे आ रहा है, ये चेक करें आप। वो रोड पे अगर देखें जब बारिश पड़ रही है तो आपको नज़र आ रहा होगा। थंडर सुने, आवाज़ आ रही है ना आपको? इतना लाउड थंडर है, मैं तो डर गई। मैंने कहा जाना भी चाहिए कि नहीं, तो अभी I don't know जाते हैं कि नहीं जाते। मैंने कहा आपको ज़रा बाहर जाके दिखा के आती हूँ सारा व्यू। ये हो रही है जी बारिश। अगर चले मैं आपको ज़रा आगे करके भी दिखाती हूँ। चलें, बारिश है, पता लगे मैंने फ़ोन से मैं वीडियो बना रही हूँ, पता लगे मैंने अपना फ़ोन ही ख़राब कर लिया, लेकिन आपको दिखाने की खातिर आगे आ गई हूँ। ये देखें ज़रा बारिश, कैसी बारिश हो रही है। और थंडर क्लाउड्स देखें आप, इतने डार्क हैं, ब्लैक क्लाउड्स, बहुत ज़्यादा काले क्लाउड्स। और ये है जी बारिश, चेक करें आप। एक्चुअली हमारे घर में यहाँ शेड है, अगर मैं आपको इधर ऊपर से दिखाऊं तो ये शेड है। मैं इस शेड के नीचे मैं यहाँ पे खड़ी हुई थी तो मैं गीली नहीं हो रही हूँ, वरना बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। चलें अब आपको बैक यार्ड में लेके चलूँ। बैक यार्ड में चलते हैं, मैं डोर अनलॉक कर लूँ। दो दो तीन तीन तो लॉक हैं घर में। ये वाला तो मैं पैर से ही खोल लूँगी। आए अल्लाह क्यों नहीं खुल रहा। चलें ये देखिए, थंडर सुनते रहें आप साथ।
आवाज़ें सुने आप, थंडर, और ये देखिए बारिश कितनी तेज़ होती जा रही है। मेरा ख्याल है आज घर में ही नाश्ता करते हैं, जो घर में पड़ा है <laughs> वही खा लेंगे, लेकिन बाहर नहीं जाएंगे। बहुत मौसम ख़राब हो गया है। ड्राइव पे तो दिल कर रहा है, लेकिन बच्चे एक्चुअली नहीं जाना चाह रहे। तो आपको लेके मैं गई बाहर, मैंने दिखाया वेदर बहुत ज़्यादा ख़राब है। I don't think so कि हम आज अंदर जा आ, कहीं जाएंगे। देखते हैं आ, अगर थोड़ी देर में अगर वेदर चेंज हो जाएगा तो चले जाएंगे। ऑलमोस्ट ऑलरेडी नाइन थर्टी और टेन ओ क्लॉक होने वाले हैं, तो इससे ज़्यादा हम लेट नहीं कर सकते नाश्ता। तो बस यही था, मैंने कहा सुबह सुबह आपको वेदर दिखाती हूँ, पूरा दिन भी करूँगी। अगर वेदर ऐसा ही रहा तो थोड़े छोटे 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 क्लिप्स बनाती रहूँगी ताकि आपको दिखाऊँ कि आज वेदर कैसा चल रहा है। वेदर बहुत डिफरेंट है आज, लाइक क्लाउड्स भी हैं, heavy rain हो रही है और साथ ठंड। चलें जी, तो नाश्ता घर में तैयार होना स्टार्ट हो चुका है। वैसे तो ऑलवेज मेरे फ्रिज में कुछ ना कुछ ज़रूर होता है नाश्ते के लिए, तो नाश्ता बन चुका था और वीकेंड भी चुकी है, तो मैंने सोचा कि चलो जल्दी से नाश्ता बनाते हैं। कल मेरी नीयत नहीं थी बाहर जाने की, लेकिन जब मैं सुबह उठी तो मेरा दिल किया, और बल्कि एक्चुअली मुझे नवीद ने आइडिया दिया कि तुम बहुत दिनों से कह रही थी कि तुमने बाहर से नाश्ता करना है, तो चलो <clears throat> चलते हैं। फिर हम बच्चों का वेट कर रहे थे कि बच्चे उठ जाएं तो हम उनसे भी पूछ लें कि अगर उन्होंने साथ जाना है, लेकिन दो बच्चे उठे और उन दोनों ने बोला कि उन्हें नहीं जाना, तो मैंने उनका नाश्ता बना के रख दिया था ओवन में ताकि वो खुद गर्म करके खा लें। अब मुझे नाश्ता बनाना है सिर्फ अपना एंड नवीद का, तो आपको दिखाती हूँ कि मैं क्या बनाने वाली हूँ, क्योंकि अब तो आज पूरे दिन का वेदर ऐसा ही अगर होगा ना तो I don't know. हाँ जी आ गई हो, चलो जी जिब्राइल भी आ गई है उठ के। हाँ जी
I'm hungry.
हंग्री, चलो मैं तेरा नाश्ता देनी है, तेरा नाश्ता मैं बना देता ओवन में पे मैं उन्हें देनी है तेन।
Are we having kebab?
हाँ मेरे को कबाब पहन देनी है।
Yay.
चलो चलो तो मैं दिखाती हूँ आपको कि मैं क्या बनाने वाली हूँ। एक सेकेंड, आई जिब्राइल, हाँ ये तो खुल ही नहीं रहा, इतना हार्ड, मेरे नाखून टूट जाएंगे।
Do you want me to help?
हाँ चलो ओपन कर बेटा। चलो जी जिब्राइल आ गई हेल्प करने। ओके जी, ये है आटा जो हमने गूंद के रखा है, हम इससे बनाएंगे रोटी और पराठा कुछ। चलो जी, ये क्या है?
Aloo keema.
ये है जी आलू कीमा, ये हमने बनाया था। तो चलो बनाएंगे पराठे, आलू कीमा, साथ अंडे। आपको पता है मैं तो अंडों के बगैर रहती नहीं हूँ। ब्रेड है साथ, और इधर मैंने हस्बैंड की चाय चढ़ा दी है और टाइम हो चुका है दस। चलो जी, ये अपने ड्रीम सुना रही है आपको। कभी कभी जल्दी उठ जाना तो इसको लगता है ये ख्वाब देख रही थी, वो हकीकत नहीं था। है जिब्राइल, एम आई राइट?
Yeah, uh, the last time that happened was like months ago, but like today it felt real.
आई तो मुझे खुद अजीब लग रहा है क्योंकि मैं व्लॉगिंग अक्सर जब मॉर्निंग में करती हूँ मैं बिल्कुल धोए मुंह के साथ करती हूँ, कुछ नहीं लगाया होता। आई सुबह सुबह मुझे लग रहा है कि सुबह नौ बजे मैं उठ के तैयार हुई हूँ, जैसे मैंने व्लॉगिंग के लिए स्पेशल तैयारी किया। नहीं, व्लॉगिंग के लिए नहीं किया, ये आपको पता है बाहर जाना था इसलिए तैयार हुई हूँ, चेंज नहीं किया। तो चलें अब चलते हैं, नाश्ता बनाते हैं। और I don't know आज का दिन कैसे गुजारेंगे, क्योंकि प्लान्स तो थे, इवन दजाना ने जाना था अपने फ्रेंड्स के साथ, लेकिन मुझे नहीं लगता आज वो जाएगा क्योंकि वो आउटडोर एक्टिविटी थी उसकी और वो नहीं होगी। तो चलें चलते हैं और नाश्ता बनाते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं क्या नाश्ता खाने वाली हूँ।
तो जनाब आज मैं भी करूँगी थोड़ा सा स्पेशल नाश्ता, क्योंकि मौसम अच्छा था और मैं नवीद को बना के दिया तो मेरा दिल किया मैं अपने लिए भी बना लूँ। तो ये मैंने बनाया जी अपना ब्रेकफास्ट रेडी हो गया, बच्चों का ऑलरेडी रेडी था। इसके लिए मैंने बनाया छोटू सा पराठा। ये बहुत थोड़ा आटा लिया था मैंने, उसको बहुत पतला सा मैं बेलती हूँ तो वो नज़र बड़ा आता है, लेकिन ये आप कह लें हाफ़ रोटी से भी काम है। साथ मेरा वही थोड़ा सा जूस, साथ में आलू कीमा हमने बनाया था वो पड़ा हुआ, वो लेफ़्ट ओवर। और अंडे ना खाऊं तो ऐसा होता ही नहीं है, मेरी मॉर्निंग तो अंडों के बगैर <laughs> होती ही नहीं है। तो ये मेरा नाश्ता, क्योंकि नवीद ऑलरेडी अपना नाश्ता तकरीबन डन होने वाले हैं, तो मैं अब खाऊंगी अपना नाश्ता। और साथ में हमने लगा लिया कोई शो। नवीद जब भी कोई शो लगाते हैं करंट अफेयर का या आ, कोई भी ऐसे शोज़ जो मुझे अच्छे लगते हैं, तो मेरी कोशिश होती है कि जब वो लगाएं तो मैं उस वक्त उन्हीं के पास बैठ के नाश्ता कर लूँ। तो जनाब देखें मज़ेदार सा क्रिस्पी सा पराठा मैंने बनाया और अभी मैं खाना स्टार्ट करूँगी। इतना इंजॉय कर रही थी मैं खाते हुए, मैं आपको क्या बताऊँ, बड़े कभी कभी ये स्पेशल चीज़ें आपको बड़ी अच्छी लगती हैं। और पहले मैंने सोचा नहीं खाती, फिर वो पराठा खाऊंगी तो हैवी हो जाएगा, लेकिन मैंने सोचा कि जब मैं बाहर जा रही थी तो बाहर का नाश्ता तो इससे भी हैवी होता, तो वो भी तो मैंने करना ही था, तो इससे बेहतर है कि <laughs> घर का नाश्ता कर लो। तो बस मैंने जनाब नाश्ता बनाया अपने लिए, साथ साथ बैठी हूँ हस्बैंड के साथ, गप्पे शप्पे वो लगा रहे हैं और साथ मैं बैठ के नाश्ता कर रही हूँ। और आपको मेरी आवाज़ भी डिफरेंट लग रही होगी क्योंकि सारा दिन मैंने इतना आज मज़े का गुजारा, थकावट वाला नहीं था लेकिन काफ़ी ज़्यादा वो बिज़ी हो जाता है, इसलिए जब मैं बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ तो मेरी <laughs> आवाज़ चेंज हो जाती है और मेरे हस्बैंड को पता चल जाता है या ये बहुत थक गई है या इसको नींद आना शुरू हो गई है, तभी इसकी आवाज़ चेंज हो गई है। तो बस मैं कर रही हूँ अपना नाश्ता इंजॉय।
तो जनाब नाश्ता हमने कर लिया डन, और अभी आपको पता जैसे मैंने अपना नाश्ता बना लिया, खा लिया और बारिश रुक गई है एकदम से। तो मैं कही थी कि ये मेरी किस्मत में आई नहीं था, अल्लाह की मर्ज़ी नहीं थी इसमें कि हम लोग जाते हैं। तो अभी मौसम इतना हसीन मौसम है ना, तो नवीद ने मुझे बोला चलो नाश्ता तो नहीं किया तो सुबह सुबह चलते हैं एक ड्राइव पे। तो चलें मैं आपको साथ लेके जाती हूँ, आपको सारा खूबसूरत सा व्यू दिखाती हूँ कि कैसा लगता है, क्योंकि मुझे ये मौसम इतना अच्छा लगता है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है ना फिर मुझे अच्छा नहीं लगता। तो मैं आपको लेके जा रही हूँ अपने साथ, मेरे साथ चलें, सारी ड्राइव आपको दिखाती हूँ, फिर हम लोग वापस आते हैं। So let's go together.
चलें जनाब अभी मैं बाहर आई हूँ, गाड़ी स्टार्ट हो चुकी थी और मैं आपको दिखा देती हूँ बाहर का व्यू। ये देखिए बारिश अच्छी खासी कम हो गई है, हल्की हल्की सी बूंदाबांदी हो रही है और आपको रोड को देख के पता चल रहा होगा। और मैं कह रही थी हाय अल्लाह ये पहले रुक जाती तो क्या था, मेरा आज का प्लान तो बना रहता। और साथ हमारे जा रही है सिर्फ और सिर्फ जिब्राइल, बाकी तीनों बच्चे, बेबरस तो अभी तक सो रही थी, वो उठी ही नहीं, और सिर्फ जा रही हूँ मैं, नवीद एंड हम जिब्राइल, और बाकी दोनों बच्चे घर पे ही हैं। उनको मैंने नाश्ता वगैरह करवा दिया, वो अब खेलेंगे अपने पी एस पे और दुजाना खेलेगा अपना निंटेंडो और हम लोग जाएंगे ड्राइव करके आएंगे। मैं आपको दिखाती हूँ सारा का सारा व्यू, क्योंकि जब बारिश होती है ना तो मुझे ये सारी चीज़ें और भी ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं। जब बारिश हो तो सारा कुछ ऐसा लगता है उजला उजला हो गया, धुल गया सब कुछ। मुझे बड़ी अच्छी लगती है चीज़ें। और ये मौसम, इसकी तो मैं दीवानी हूँ। लाइक मेरा, मैंने बहुत दफ़ा आपको बता चुकी हूँ कि मुझे ड्राइव्स का बड़ा ज़्यादा शौक़ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का इतना करम है कि मेरे हस्बैंड इस चीज़ को इतना, वो उनको ये पता है कि मुझे ये चीज़ें अच्छी लगती हैं, तो जो चीज़ें मुझे अच्छी लगती हैं ना तो वो सारी चीज़ें वो मेरे लिए करते हैं। अभी मैंने नाश्ता किया ही था तो मुझे कहते चलो आओ, फिर ये ना हो फिर सूरज निकल आए और मौसम ऐसा ना रहे तो मैं तुम्हें लेके चलता हूँ, चलो ड्राइव करवा के लाता हूँ। तो मैंने कहा ऐसे ही चलूँ? कहते हैं हाँ ऐसे ही चलो, तुमने कौन सा गाड़ी से निकलना है। तो ऐसे जैसे बैठे हुए थे वैसे हम लोग निकल के आ गए हैं, अब जा रहे हैं ड्राइव पे। जिब्राइल में थोड़ी सी मेरी वाली रूह आई है, लाइक जिब्राइल को भी अच्छा लगता है बाहर निकलना, ड्राइव्स पे जाना आना, वो ऐसी चीज़ें पसंद करती हैं। मेरे बाकी तीनों बच्चों को ख़ास शौक़ नहीं है आ, और नवीद को शौक़ है लेकिन मेरे जितना नहीं, लेकिन वो मेरी वजह से बहुत ज़्यादा मुझे लेके निकलते हैं। तो जनाब ये हम लोग निकले हैं हमारी ड्राइव पे, और ये ड्राइव हमारे घर के साथ ही जो बैक साइड पे एक रोड है, उस रोड को हम क्रॉस करते हैं तो हम लोग पहुंच जाते हैं अनदर सिटी। उसका नाम डिफरेंट है, सेंट एल्बर्ट है उसका नाम। और ये सेंट एल्बर्ट में उसकी काउंटी है जिसमें मैं जाती हूँ। ये मुझे जिस दिन बारिश होती है ना, मुझे उस दिन ये ये जो राउट है ये बहुत अच्छा लगता है, इतना खूबसूरत लगता है, इतना ग्रीन, इतना वो आपकी आंखों को भी अच्छा लगता है और आप फील भी अच्छा करते हैं। तो ये मेरी फेवरेट जगह है जहाँ पे मैं ड्राइव के लिए जाती हूँ ऐसे वेदर में। तो नवीद ने बोला चलो तुम्हें उधर ही लेके चलता हूँ। तो बस हम लोग जा रहे थे ड्राइव करने के लिए, साथ हमने लगाया था म्यूज़िक। और म्यूज़िक क्यों? क्योंकि जैसे ही मैं गाड़ी में बैठती हूँ ना तो मेरा जो पहला जो मेरी मेरी मैं बटन प्रेस करती हूँ वो मेरा म्यूज़िक होता है। लाइक मुझे म्यूज़िक बहुत अच्छा लगता है। अगर यूट्यूब इस चीज़ को लेट करता होता कि ये कोई कॉपीराइट ना आता तो मैं आपको दिखाती या सुनवाती कि मेरे पास कितनी अच्छी कलेक्शन है। लाइक मैं बहुत म्यूज़िक बहुत पसंद है मुझे। और ये नवीद का और मेरा वाहिद ऐसा शौक़ है जिसमें नवीद भी बहुत शौक़ से सुनते हैं म्यूज़िक। लाइक उनको भी होता है कि जब हम लोग अपने जो म्यूज़िक जो लाइब्रेरीज़ बनाते हैं, जब हम सिलेक्शन करते हैं तो हम एज अ फैमिली बैठते हैं ताकि सबकी पसंद का म्यूज़िक हो। जब हम कहीं बाहर निकलें तो सब लोग उसको एंजॉय करें, ऐसा ना हो कि किसी एक की पसंद का म्यूज़िक और बाकी सारे बोर हो रहे हों। दजाना और मेरे बड़े दजाना को शौक़ होता है थोड़ा यहाँ का म्यूज़िक का, तो उसके पास एयरपॉड्स होते हैं, वो वो यूज़ कर लेता है। जिब्राइल एंड बैबरस इन सब के पास हेडफोन्स एंड एयरपॉड्स हैं, लेकिन ये लोग हमारा म्यूज़िक इंजॉय करते हैं। बल्कि जिब्राइल तो फरमाइश पे भी कहती है अम्मा आप वो सॉन्ग लगा दें, आप वो सॉन्ग लगा दें, उसको तो ये सारे सॉन्ग्स भी आते हैं। तो ये ड्राइव जनाब इतनी लंबी नहीं है, तकरीबन हाफ एन आवर की है। और आप देखें स्काई क्लीन होता जा रहा है, क्लियर होता जा रहा है। लेकिन अगर हम वेदर चेक करें तो वेदर फोरकास्ट बता रहा था कि आगे भी मौसम ख़राब ही रहेगा पूरा दिन। लेकिन मैंने फ़ायदा उठाया, सुबह सुबह उठी और मैंने कहा चलो जी ये सारे काम तो कर लें ताकि हम इंजॉय कर लें और आपके लिए अच्छा सा मैं व्लॉग बना लूँ। तो चलें जनाब, यही था मेरा आज का व्लॉग। आपको मैंने मॉर्निंग में अपनी सारी रूटीन दिखा दी, वीकेंड की मॉर्निंग में मैंने क्या किया, क्या चीज़ मैं करना चाहती थी और मेरी किस्मत में नहीं थी, लेकिन इंशाअल्लाह ताला हर चीज़ में बेहतरी होती है। अल्लाह खैर रखे, हम इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट टाइम जाएंगे और उस वक्त भी मैं आपको ज़रूर साथ लेके जाऊँगी। तो चलें जनाब, यहीं पे मैं करूँगी अपने व्लॉग का एंड। उम्मीद करती हूँ कि मेरा आज का व्लॉग भी आपको हमेशा की तरह बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसको प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ कल आपके साथ सेम टाइम पे सेम चैनल पे एक नए व्लॉग के साथ। तब तक रखिएगा आप अपना ख्याल, मुझे रखिएगा दुआओं में याद। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।